हेलो एंड welcome back दोस्तों, आज मुझसे एक कॉमन मिस्टेक हो चुका है जो कि आप लोगों के साथ भी ऐसा हो सकता है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो आज मैंने गलती से निफ्टी में ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया। अब मोबाइल में ऑप्शन चेन निफ्टी फिफ्टी का खुला हुआ था और मैंने बैंक निफ्टी में यहाँ पे एनालिसिस किया था। एग्जैक्ट मैंने यहाँ पे मैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने वाला था। एग्जीक्यूट का मतलब कि मैं करने जा रहा था, तो मैंने सिंपल अपना मोबाइल ओपन किया और निफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन चेन में मैंने ऑर्डर एग्जीक्यूट कर दिया। और यहाँ पे मैंने बैंक निफ्टी में मैं जनरली ट्रेड करता हूँ और बैंक निफ्टी अभी तक मुझे टारगेट भी मिल जाता, बट मैंने गलत एंट्री कर लिया, निफ्टी में मैंने एंट्री ले लिया, इसीलिए आज मेरा एसएल हिट हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं इतने रुपए का यहाँ पे लॉस भी है। तो ये मिस्टेक्स मुझे मुझे फील भी हो रहा था कि प्रीमियम थोड़ा सा कम लग रहा है, फिर भी पता नहीं मैंने जल्दी में यहाँ पे एग्जीक्यूट कर दिया। जैसा कि मार्केट इस तरीके का मैं लगा के रखा हुआ था, तो मैंने यहीं पे एग्जीक्यूट कर लिया। मैं आपको ऑर्डर का भी जो है यहाँ पे दिखा देता हूँ, टाइमिंग भी दिखा देता हूँ कि क्या टाइमिंग में मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया हुआ था। तो जब भी अगर आप लोग भी इस तरह से ट्रेड ले रहे हो तो एक बार पूरा प्रॉपर चेक कर लीजिए कि निफ्टी में ले रहे हैं या फिर बैंक निफ्टी में ले रहे हैं। तो अभी अगर मैं आपको टाइमिंग दिखाऊं तो ये ऑर्डर वाले सेक्शंस में दिखेगा। तो बाय साइड में यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ बाय वाले में, और यहाँ पे आप टाइमिंग देखेंगे तो नौ बज के अंठावन मिनट में यहाँ पे मैंने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। तो लगभग इस एरिया पे मैंने प्लान बना हुआ था, तो यहीं पे मैंने ऑर्डर एग्जीक्यूट कर दिया था। लेकिन निफ्टी फिफ्टी में ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया और वहाँ पे मेरा एस एल हो गया, दो मिनट में ही एस एल हो गया। और यहाँ पे आप देखेंगे तो बैंक निफ्टी में अच्छा मुझे टारगेट भी देखने को मिल रहा है, जबकि मैं निफ्टी फिफ्टी को कभी देखता भी नहीं हूँ। तो इस तरीके का भी कॉमन मिस्टेक हो जाता है। अब हो गया तो क्या ही कर सकते हैं, बट अभी बंद कर देंगे सिंपल सा, क्योंकि वन ट्रेड पर डे रहता है और जो कल का प्रॉफिट था वो आज यहाँ पे चला गया। तो बस इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि इस तरीके का कॉमन मिस्टेक्स आप लोग नहीं करेंगे, और जब भी आप ट्रेड लेंगे तो देख के लीजिएगा कौन सा स्ट्राइक प्राइस है, क्या है, किस इंडेक्स में ले रहे हैं। एक बार ज़रूर से वेरिफिकेशंस कर लेना चाहिए, जल्दीबाजी में ट्रेड नहीं करना चाहिए। वो इस तरीके से भी कॉमन मिस्टेक्स कई बार हो जाते हैं। तो ठीक है, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।